Hello students, welcome to our channel Padho India. आज हम करेंगे क्लास फोर्थ की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 23 और इसमें हमें टॉपिक दिया गया है ग्रामर का। आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे वर्कशीट के सॉल्यूशन के वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। चलिए अब शुरू करते हैं वर्कशीट को सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, fill the blanks with I और मी। यहाँ पर आपको फिल इन the blanks करने हैं, आपको उनमें आई या मी शब्द का इस्तेमाल करना है। बच्चों, आई का मतलब होता है मैं या मैंने और मी का मतलब होता है मुझे या मुझको। चलिए अब इन्हीं वर्ड्स का इस्तेमाल करके हम सेंटेंसेस को भरते हैं। First, I have no book, मेरे पास कोई किताब नहीं है। सेकंड देखिए, गिव मी your pen, मुझे अपना पेन दो। Third, can I see the picture, क्या मैं पिक्चर देख सकता हूँ। Fourth, my mother told me about your home, मेरी माता ने मुझे तुम्हारे घर के बारे में बताया। Fifth, my brother bought a dress for me, मेरे भाई ने मेरे लिए ड्रेस खरीदी। सेकंड क्वेश्चन देखिए, question number two, use of we and us. इसमें आपको वी और अस का इस्तेमाल करते हुए सेंटेंसेस को पूरा करना है। तो बच्चों, वी का मतलब होता है हम या हमने और अस का मतलब होता है हमें। अब इनको यूज़ करते हुए हम सेंटेंसेस को पूरा करते हैं। First, we should play every day, हमें रोज़ खेलना चाहिए। Second, basketball is good for us to increase height, basketball हमारी लंबाई बढ़ाने के लिए अच्छी है। Third, we all love to live with green plants, हम सभी को हरे पौधों के साथ रहना अच्छा लगता है। Fourth, green and clean Delhi is good for us, हरी भरी और साफ दिल्ली हम सभी के लिए अच्छी है। Fifth, all of us should grow plants, हम सभी को पौधों को उगाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, write ten lines on sports, आपको यहाँ पर खेलों के विषय में दस लाइन लिखनी है। चलिए लिखते हैं। Sports is very important for us, खेल हम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। It keeps us healthy and fit, इससे हम स्वस्थ रहते हैं। It develops our senses, इनसे हमारी इंद्रियों का विकास होता है, जैसे हम अच्छे से देख पाते हैं। किसी भी खेल को खेलने के लिए हमें एकाग्रता की आवश्यकता होती है जो खेलों द्वारा विकसित होती है। It maintains our emotions, हमारी भावनाएं भी इससे नियंत्रित होती हैं। It is very important part of our school life, हमारे स्कूल के जीवन का यह बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। स्कूलों में तो स्पोर्ट्स पर विशेष ध्यान दिया जाता है। It develops discipline and confidence in us, इससे हमारे अंदर अनुशासन और आत्मविश्वास का विकास होता है। Many people make sports their career, और कई सारे लोग तो ऐसे भी हैं जिन्होंने अपना कैरियर ही खेल को बना लिया, जैसे Sachin Tendulkar, Mary Kom. Cricket, hockey, football are some popular sports, cricket, hockey, football कुछ लोकप्रिय खेल हैं। We should take part in sports, हमें खेलों में भाग लेना चाहिए। We should play honestly, हमें ईमानदारी से खेल खेलने चाहिए।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, write ten lines on green India. Green India या हरा भारत पे आपको दस लाइनें लिखनी हैं। चलिए लिखते हैं। India is a beautiful country, Bharat एक खूबसूरत देश है। It has many rivers, lakes and forest. इसके अंदर कई सारे नदियाँ, झील और जंगल हैं या वन हैं। But we are neglecting its environment, लेकिन हम इसके पर्यावरण की अनदेखी किए जा रहे हैं। We throw waste anywhere, हम कूड़ा करकट कहीं भी फेंक देते हैं। We are cutting forest for making cities, हम जंगलों को काट कर शहर बनाते जा रहे हैं। मैनी रिवर्स आर पॉल्यूटेड, कई सारी नदियाँ प्रदूषित या गंदी हैं। Swachh Bharat Abhiyan is started to make India clean and green. Swachh Bharat Abhiyan इसलिए शुरू किया गया था ताकि भारत हरा भरा और साफ रह सके। We should not use polythene bags, हमें पॉलीथीन की पन्नियाँ या बैग इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। We should plant more trees, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। We should protect the beauty of our country, हमें अपने देश की खूबसूरती को बनाए रखना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, राइट द अपोजिट वर्ड्स. अब आपको कुछ अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं, जैसे वाइज का होता है फुलिश, वाइज का मतलब होता है होशियार, फुलिश का मतलब बेवकूफ़। लव का होता है हेट, लव का मतलब होता है प्यार करना और हेट का मतलब नफरत करना। ट्रू सही, फॉल्स गलत। ब्यूटीफुल खूबसूरत, अगली बदसूरत। केयर करने का मतलब होता है किसी की देखभाल करना और इसका अपोजिट होगा नेगलेक्ट, यानी किसी को नकारना या किसी की देखभाल ना करना या लापरवाही करना। लार्ज का मतलब बड़ा और स्मॉल का मतलब छोटा। तो बच्चों यहाँ हमारी ये वर्कशीट ख़त्म होती है और सब्जेक्ट की वर्कशीट्स के आंसर के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।